नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मेरे YouTube channel study with PankajNadiya में आप सबका स्वागत है। विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा आठ द्वितीय सत्र हिंदी में इकाई तीन, जो कि एक कविता है जिसका शीर्षक है मत बांटो इंसान को, उसकी चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। मित्रों, यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिया हुआ है जिसे स्कैन करके आप इस कविता से रिलेटेड कंटेंट प्राप्त कर सकते हैं। कविता का शीर्षक है मत बांटो इंसान को और उसके कवि है विनय महाजन। तो यहाँ इंसान को नहीं बांटना चाहिए, इसके बारे में यह कविता विनय महाजन जी ने लिखी है। इस कविता में विनय महाजन जी ने मनुष्य को मिलजुल कर रहने की प्रेरणा दी है। मनुष्य को किसी भी भेदभाव में नहीं पड़ना चाहिए। हमें सभी भेदभावों को भुलाकर एकता की दृष्टि से इस संसार को देखना चाहिए। यह प्रकृति भी हमें निरंतर यही उपदेश देती है। इस कविता में एकता, मिलजुल कर रहना, समानता आदि मूल्य समाविष्ट है। कई बार पूछा जाता है प्रश्न कि मत बांटो इंसान को कविता में कौन से मूल्य समाविष्ट है, तो इस कविता के अंदर मिलजुल कर रहना, समानता, भाईचारा आदि मूल्य समाविष्ट है। सबसे पहले हम कविता का गान करने का प्रयत्न करेंगे और उसके पश्चात शब्दार्थ एवं उसका सारांश सीखेंगे। शुरू करते हैं कविता का गान। मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। मंदिर मस्जिद गिरजा घर ने बांट लिया भगवान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। अभी राह तो शुरू हुई है, मंजिल बैठी दूर है, उजियाला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है। मिला न सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। अब भी हरी भरी धरती है, ऊपर नील वितान है, पर न प्यार हो तो जग सूना जलता रेगिस्तान है। अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चट्टान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। साथ उठे सब तो पहरा हो सूरज का हर द्वार पर, हर उदास आंगन का हक हो खिलती हुई बहार पर। रौंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुस्कान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को।
तो सुंदर कविता विनय महाजन जी ने यहाँ दी है और इतना ही सुंदर इसका राग भी है। यदि आपकी आवाज़ सुरीली है तो आप इसे बहुत अच्छी तरह से गा सकते हैं, अपने मित्रों को, दोस्तों को सुना सकते हो। शब्दार्थ देखते हैं। राह यानी कि रास्ता, मार्ग, उजियाला यानी उजाला, रोशनी, बंदी यानी कैदी या फिर गुलाम, विधान यानी विस्तार, अवकाश, चट्टान यानी शिलाखंड, बड़ा सा पत्थर, पहरा यानी सुरक्षा, रखवाली, रौंदना यानी कुचलना, कुचल देना, मंजिल यानी कि लक्ष्य, गंतव्य स्थान, मजबूर अर्थात विवश या फिर असहाय, रेगिस्तान यानी मरुस्थल, बांटना यानी विभाजित करना, घाटी यानी दो पहाड़ों के बीच का समतल स्थान, और बहार यानी सुखद वातावरण, शोभा, गुजरात में जिसे हम वसंत कहते हैं गुजराती में। तो कविता का सारांश देखते हैं। विनय महाजन इस कविता में कहते हैं कि मंदिर मस्जिद गिरजाघर ने बांट लिया भगवान को, धरती बाटी सागर बांटा, मत बांटो इंसान को। तो कवि कहना चाहते हैं कि हमने धर्म के नाम पर, क्षेत्र के नाम पर बंटवारे कर लिए। अलग अलग धर्म के लोगों ने, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी और बहुत सारे धर्म इस दुनिया के अंदर है, और हमने ईश्वर को मंदिर मस्जिद में, गिरजाघरों में, गुरुद्वारे में बांट लिया है, भगवान को बांट लिया है। धरती भी बांट ली है हमने, बंटवारे कर लिए, हमारी सीमाएं बना दी गई है, बॉर्डर बना दिए गए हैं, सागर की सीमाएं भी बांट ली गई है। तो इसीलिए कवि कहते हैं कि लेकिन इंसान को मत बांटो, क्योंकि कवि कहते हैं कि अभी राह तो शुरू हुई है, मंजिल बैठी दूर है, उजियाला महलों में बंदी, हर दीपक मजबूर है। यानी कि अभी तो खुशियां प्राप्त करने की, विकास करने की राह शुरू ही हुई है, अभी हमने मंजिल देखी नहीं, मंजिल बहुत दूर है। हर एक के जीवन में खुशियां लाने का जो लक्ष्य है उसकी मंजिल अभी बहुत दूर है, क्योंकि अभी उजियाला महलों में बंद है, यानी कि चंद जो लोग हैं जो शक्तिमान बनकर बैठे हुए हैं, ताकतवर बनकर बैठे हुए हैं। उजियाला का मतलब है यहाँ पर खुशियाँ उनके घरों में बंदी बनकर है और हर दीपक मजबूर है, यानी कि खुशियों की जो रास्ते हैं, खुशियाँ प्राप्त करने के जो साधन है, वे सारे कुछ चंद लोगों ने जो सत्ता में है या जो शक्तिशाली है, चाहे वो आर्थिक रूप से हो चाहे राजनीतिक रूप, उन्होंने खुशियाँ प्राप्त करने के जो संसाधन है उनको मानो कि अपने यहाँ कैद बनाकर रखा हुआ है। इसीलिए हर किसी के जीवन में खुशियाँ फैलाना, हर किसी के जीवन में खुशी लाना, ये जो लक्ष्य है उस वो बहुत दूर है, उसकी मंजिल बहुत दूर है। इसलिए अभी तो हमने राह शुरू ही की है, हर एक के जीवन में खुशियाँ लाने की जो ये हमारे कार्य है उसकी राह अभी शुरू हुई है और मंजिल बहुत दूर है।
आगे कवि कहते हैं कि मिला न सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। और कवि कहते हैं कि सूरज का संदेशा यानी कि जिस प्रकार सूरज उगता है सुबह और हर जगह रोशनी फैलाता है, प्रकाश फैलाता है, धूप देता है, लेकिन कवि कहना चाहते हैं कि वो जो खुशियों की रोशनी है, खुशियों का उजाला है, वो हर एक के पास अभी तक नहीं पहुंचा है। मिला न सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान को, यानी कि हर एक को, प्रत्येक को जो अंतिम जगह पर या बहुत ही दूरियों पर बसे हुए हैं या आर्थिक या सामाजिक रूप से जो पिछड़े हैं, ऐसे लोगों के हर एक के पास सूरज का संदेशा नहीं पहुंचा, यानी कि खुशियां नहीं पहुंची है, आनंद हर्ष उल्लास हर एक के पास अभी नहीं पहुंचा है। और यह कार्य हमें करना है, हमें एक दूसरे के साथ मिलकर रहना है, एक दूसरे को साथ लेकर चलना है और इस कार्य में अभी तक हमें उतनी सफलता नहीं मिली है। अभी हमारी मंजिल, हमारा लक्ष्य बहुत दूर है, क्योंकि सूरज का संदेशा यानी कि खुशियों का संदेशा हर एक के घर खुशियां अभी तक नहीं पहुंची है। इसीलिए धरती बांट ली, सागर बांट लिया, लेकिन इंसान को मत बांटो। अभी हरी भरी धरती है, ऊपर नील वितान है, पर न प्यार हो तो जग सुना जलता रेगिस्तान है। तो कवि बहुत बड़ी बात करते हैं कि धरती हरी भरी है, ऊपर इतना सुंदर वितान यानी कि आसमान है, इतना बड़ा विस्तार है, अवकाश है, लेकिन यदि हमारे दिलों में एक दूसरे के प्रति प्यार न हो तो ये पूरी दुनिया जलते हुए रेगिस्तान के समान है। मानो कितनी भी हरियाली हो, धरती कितनी भी हरी भरी हो, लेकिन यदि हमारे अंदर एक दूसरे के प्रति प्यार, भाईचारा, प्रेम भाव नहीं है तो ये दुनिया जलते रेगिस्तान के समान हो जाएगी। अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चट्टान को, धरती बाटी सागर बाटा मत बांटो इंसान को। और कवि कहते हैं कि अभी प्यार का जल देना है, यानी कि प्यार देना है, प्रेम भाव बांटना है, खुशियां बांटनी है, भाईचारा बांटना है, हर प्यासी चट्टान को, ऐसे लोगों तक हमें खुशियां पहुंचानी है जिनके पास खुशियां नहीं पहुंची है, जिनको अभी खुशियों के बारे में पता भी नहीं है, या जिनके जीवन में खुशियों रूपी उजाला अभी तक नहीं पहुंचाना पहुंचा है, उनके लिए हमें प्यार का जल देना है, प्यार का जल बहाना है और उन्हें भी खुश करना है, खुद खुश होना है और दुनिया में हर एक को सुखी बनाना है। चाहे धरती बांट ली, सागर बांट लिया, लेकिन हमें इंसान को बंटने नहीं देना है। और इसलिए कवि कहते हैं कि धरती बाटी सागर बांटा, मत बांटो इंसान को, लेकिन इंसान को कभी भी मत बांटो। आगे कवि कहते हैं कि साथ उठे सब तो पहरा हो सूरज का हर द्वार पर। यदि हम सब साथ चले, एक साथ हो जाए, तो सूरज भी हमारे द्वार पर पहरा दे सकता है, जो सबसे शक्तिमान माना जाता है, वो भी हमारे द्वार पर, हमारे घर में पहरा दे सकता है। अर्थात कि हमारे घर आकर हमारे घर में रोशनी कर सकता है, हमें उजियारा दे सकता है, हमारे जीवन खुशियों से भर सकता है। यहाँ तात्पर्य है कि यदि हम सब एक हो जाए तो चाहे कितनी भी मुसीबत हो हम उसका सामना कर सकते हैं और बड़े से बड़ी मुसीबत भी हमारे आगे घुटने टेक सकती है। आगे कवि कहते हैं, हर उदास आंगन का हक हो खिलती हुई बहार पर। और हर उदास यानी कि जो मुरझाए हुए चेहरे हैं, जिनके घर में खुशियां नहीं पहुंची है, ऐसे लोगों का भी हक होना चाहिए खिलती हुई बहार पर, यानी कि खुशियों पर उनका भी अधिकार है, उतना ही अधिकार है जितना बाकी जो लोग खुश हो चुके हैं, जो सुखी बन चुके हैं, ऐसे समृद्ध हो चुके हैं, उन लोगों का जितना खुशियों पर अधिकार है उतना ही अधिकार हर एक उदास चेहरे का भी है। और जिनके यहाँ खुशियाँ नहीं पहुँची है, प्रेम भाव नहीं है, उनका भी उतना ही अधिकार है। हमें हर एक के साथ मिलकर, सबको साथ लेकर हर एक के जीवन में खुशियाँ लानी है, खुशियों की बहार लानी है। और जब सब साथ मिल जाएंगे तो क्या होगा कि रौंद न पाएगा फिर कोई मौसम की मुस्कान को, यानी कि किसी को भी कोई रौंद नहीं पाएगा, कोई कुचल नहीं पाएगा, किसी की खुशियाँ कोई छीन नहीं लेगा। जब सब एक साथ मिलकर उठ जाएंगे, सब एक साथ चलेंगे, तो सूरज भी हमारे घर पर, हमारे द्वार पर पहरा दे सकता है और हमारी खुशियों को कोई कुचल नहीं सकता। और इसीलिए कवि कहते हैं कि धरती बांट ली, सागर बांट लिया, लेकिन हमें इंसान को नहीं बंटने देना है, भाईचारे से प्यार से रहना है। तो बहुत बड़ी बात करते हैं Mat Banto Insan Ko कविता में विनय महाजन जी कि हमें मिलजुल कर रहना है, सबको एक साथ रखना है। किसी भी प्रकार के धार्मिक भेदभाव, ज्ञातिगत भेदभाव, जातिगत भेदभाव, क्षेत्रीय भेदभाव, भाषा के भेदभाव, इन सारे भेदभावों में हमें नहीं पड़ना है। हमें, हम सब इंसान हैं यही सोचना है और हम सब एक दूसरे के भाई है यही सोचना है और सारे भेदभाव को भुलाकर एकता से इस संसार में रहना है और तभी इस संसार में हम अपना अस्तित्व बनाए रखेंगे। तो बहुत बड़ी कविता, बहुत ही अच्छी कविता। तो विद्यार्थी मित्रों, इस कविता का सारांश हमने देखा, कविता का गान भी किया। यह वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट में बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने मेरा YouTube channel study with PankajNadiya subscribe ना किया हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले हर नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।